हलो फ्रेंड्स, शुद्धिकास किचिन में आप सभी का स्वागत है हम सभी को पता है कि आम फलो का राजा है और गर्मियों के सीजन में अगर आम की रेसिपी ना हो ऐसा हो ही नहीं सकता तो आज मैं आप सभी के लिए आम की एक रेसिपी लेके आई हूँ जिसका नाम है मैंगो मस्तानी तो आईए देखते हैं कि इसे बनाने के लिए हमें क्या क्या चाहिए इसके लिए हमें चाहिए एक कप आम का पल्म यहां मैंने हापोस आम का पल्म लिया हुआ है एक कप विब क्रीम थोड़े से ड्राइफ्रूट यहां मैंने काजू बदाम और किश्मिश ली है आम के टुकड़े कुछ थोड़ी सी पिसी हुई इलाइची और थोड़ी सी पिसी हुई शक्कर तो हम एक बर्तन में आम का पल्प लेंगे विब्डी क्रीम लेंगे अभी हम इसको बिटर्स है दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे जब तक इसका कलर यलो नहीं आ जाए तक बाल कि अभी हम इसमें दो टेबल स्पून क्पीसी हुई शक कर लेंगे शक्कर आप के हिसाब से ले सकता है अगर आम ज्यादा क्षटे हैं तो आप शक्कर ज्यादा भी ले सकते हैं इसी हुई लाइची लेंगे यह हाफ टीस्पून मैंने प्वेशी हुई लाइची ले लिए इनको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो हमारी क्रीम मैंगो का पल्प सब कुछ अच्छे तरीके से मिक्स हो गया है तो अब हम हम इसे जिपलोग बैग में खाली कर लेंगे इस तरीके से तो सबसे पहले हम ग्लास में विब्ड क्रीम डालेंगे थोड़ी सी और अब हम स्टाइब करेंगे थोड़ी से नट्स डालेंगे थोड़ी से नट्स डालेंगे इसमें उपर से भी हम विब्ड क्रीम डाल रहे हैं इस पर कुछ नट्स उपर से भी हम डाल रहे हैं इसमें इस में सिर्फ एक ही साइड डाल रहे हूं और और एक साइड में आम के पीसे रखूँगी इस तरीके से हमारी मेंगो मस्तानी सर्व करने के लिए रेडी हैं अब अब इसे ट्राइ कीजिए और इसे सर्व करने के पहले थोड़ी देर फ्रिज में रख दीजिए उसके बाद सर्व कीजिए और अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आती है तो हमारे यूट्यूब चैनल शुद्धिकास कीजिन को सब्स्राइब करना ना भूले थैंक यूँब कर दो दो हमारे यूट्यूब